Hello everyone, welcome to physics corner, myself Mayank Bhardwaj. तो अपन आज पढ़ने जा रहे हैं, जैसा कि अपन ने कल पढ़ा था स्मॉल ऑसिलेशन का पार्ट फर्स्ट, उसका इंट्रोडक्शन पढ़ा था। आज अपन सेकंड पार्ट में उससे रिलेटेड क्वेश्चन लेके आए हैं, स्मॉल ऑसिलेशन से रिलेटेड क्वेश्चन लेके आए हैं, उसको अपन आगे बढ़ाते हैं। क्वेश्चन को किस तरीके से सॉल्व करते हैं, इससे रिलेटेड प्रॉब्लम को कैसे अप्रोच करते हैं, वो मैं इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। ठीक है, तो ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश करें। ठीक है, तो देखिएगा स्मॉल ऑसिलेशन के चैप्टर में अपन आगे बढ़ते हैं। ठीक है, एक क्वेश्चन लेके आया हूँ, उसका सॉल्यूशन करेंगे कल, कल के मेथड से जो इंट्रोडक्शन अपन ने किया था। ठीक है, तो देखिएगा क्वेश्चन का सॉल्यूशन करते हैं। इसमें बोल क्या रखा है क्वेश्चन में, तो इसमें बोल रखा है कि एक पार्टिकल है आपके पास, आ, एक पार्टिकल है, वो क्या कर रहा है, स्मॉल मास एम है जिसका, ठीक है, is moving under one dimensional potential. वो किसके अंडर मूव कर रहा है, एक पोटेंशियल है जिसके अंडर वो मूव कर रहा है, वो पोटेंशियल है minus A x square upon L square. ठीक है, और आपके पास सेकंड है प्लस बी एक्स की पावर फोर एल की पावर फोर। ठीक है, where A and B are positive constant, ये आपके पास पॉजिटिव कांस्टेंट है, ये जो आपके पास माइनस लगा है वो अलग से लगा है। ठीक है, तो बताना है find out the frequency of small small oscillation about stable equilibrium. ठीक है, स्टेबल इक्विलिब्रियम होगा उस समय स्मॉल ऑसिलेशन की अपन को फ्रिक्वेंसी पता करनी है। तो सबसे पहले ये फंक्शन है, अपन नोट कर लेते हैं इसको। ठीक है, तो देखिएगा इस फंक्शन को अपन नोट करते हैं, तो ये आपके पास क्या आएगा, we x की वैल्यू क्या आएगी, minus A x square over L की पावर एल स्क्वायर, ठीक है, बी एक्स की पावर फोर अपॉन एल की पावर फोर। ठीक है, इसका डेरिवेटिव कर देते हैं क्योंकि स्टेबल इक्विलिब्रियम लाना है तो अपने को इसका, इसका डेरिवेटिव करना पड़ेगा। ठीक है, इसका डेरिवेटिव कर देते हैं del V x over del x. ठीक है, तो इसका डेरिवेटिव किया तो अपने पास क्या हो जाएगा, minus a over L square, ये आपके पास कितना हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा, ठीक है। और ये कितना हो जाएगा, plus b three x square upon L की पावर फोर इक्वल टू जीरो, क्योंकि फर्स्ट डेरिवेटिव जीरो करते हैं तो वो अपने पास स्टेबल इक्विलिब्रियम की पोजीशन पता कर लेते हैं। कल इंट्रोडक्शन में बताया था कि डबल डेरिवेटिव को जीरो के बराबर कर लो तो वो क्या होगी, इक्विलिब्रियम पोजीशन आ गई, और उस इक्विलिब्रियम पोजीशन में जो इक्वेशन आपके पास गिवन होगी उसमें जो एक्स की वैल्यू होगी वो स्टेबल इक्विलिब्रियम की आपके पास पोजीशन होगी, ठीक है। तो ये आपके पास मैंने इक्वल टू जीरो लिख दिया इसको मैंने, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा सही लिख लेते हैं, तो ये कितना हो जाएगा, minus a two x over L square equal to three x square b, ये भी माइनस का हो जाएगा, एल की पावर फोर, ये इस तरफ जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस का, ये माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, एक्स से एक एक्स कैंसिल हो जाएगा तो ये हो जाएगा ए, और एल स्क्वायर से एल स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, यहाँ वन बचेगा, यहाँ बचेगा three x b L square, ठीक है। अब यहाँ से एक्स की वैल्यू निकालें अपन, तो x इक्वल टू कितना आ जाएगा आपके पास, x इक्वल टू कितना आ जाएगा ये two a L square over b, three b, ठीक है। इसका क्या हो जाएगा, ये वैल्यू आएगी आपके पास, ठीक है, ये वैल्यू आने वाली है। अब ये वैल्यू आपके पास आएगी, एक वैल्यू ये आएगी, और इस सभी को, इस सभी को इधर भेजा तो आपके पास एक वैल्यू ये आएगी और एक वैल्यू आपके पास क्या आएगी, जीरो आएगी, दो आपके पास यहाँ पर वैल्यू आएगी, ठीक है। इसको नोट कीजिए, फिर अपन आगे चलते हैं। इसको नोट कीजिएगा, फिर अपन आगे चलते हैं, ठीक है। यहाँ पर ने कुछ गड़बड़ कर दी, ये थ्री नहीं फोर है, तो इसका डेरिवेटिव अपन इसको सॉल्व कर देते हैं सही तरीके से। फोर आ जाएगा यहाँ, थ्री यहाँ पर, सॉरी फॉर दैट, ये आ जाएगा फोर, ये हो जाएगा थ्री, ठीक है। और यहाँ से दोबारा से सॉल्व कर देते हैं, ठीक है। ये आपके पास कितना हो जाएगा, माइनस ए एक्स कैंसिल हो गया, टू भी कैंसिल हो गया, एल स्क्वायर भी कैंसिल हो गया, तो ये वन बच गया, यहाँ बच गया माइनस का two x square b upon L square. यहाँ से माइनस से माइनस कैंसिल हो गया तो a L square, a L square over two b, two b, upon में टू बी आ गया, इक्वल टू एक्स स्क्वायर आ गया, इक्वल टू क्या आ गया, एक्स स्क्वायर आपके पास आ गया। ठीक है, इतना नोट कीजिए, फिर आगे चलते हैं अपन। तो यहाँ से आपके पास एक्स स्क्वायर की वैल्यू क्या आएगी, तो एक्स की वैल्यू आपके पास आएगी plus minus root A upon two B और बाहर एल आ जाएगा, एल का रूट क्या इतना हो जाएगा, एल स्क्वायर का रूट एल बन जाएगा और आपके पास एक्स की वैल्यू एक जीरो आ जाएगी। ठीक है, नोट कर लीजिएगा इसको। अब डबल डेरिवेटिव कर दीजिएगा। एक तो आपके पास stable equilibrium x equal to zero पे आएगा, मीन पोजीशन पे आएगा, एक दूसरा stable equilibrium x equal to plus minus root A upon two B और एल बाहर आएगा। ठीक है, आगे अपन सॉल्व करें तो इसको देखें। अब अपने पास फंक्शन है, अवेलेबल है, तो मैं क्वेश्चन को मिटा देता हूँ। देखिएगा, देखिए आपके पास एक तो x की वैल्यू आ गई है plus minus root A L square को भी अंदर रखो अपॉन टू बी। ठीक है, एक x की वैल्यू आ गई है जीरो। ये आपके पास इस पे क्या होगा, स्टेबल इक्विलिब्रियम आएगा। अब किस पॉइंट पे आएगा स्टेबल इक्विलिब्रियम, इस पे आएगा या इस पे आएगा, वो अपन चेक करते हैं। डबल डेरिवेटिव करके चेक करते हैं, जैसा मैक्सिमा मिनिमा में चक्कर होता है वैसा अपन चेक करते हैं। ठीक है, अब ये x की वैल्यू कहाँ पुट करेंगे, फंक्शन में पुट करने से पहले डबल डेरिवेटिव करेंगे इसका, डबल डेरिवेटिव। ठीक है, डबल डेरिवेटिव कर दीजिएगा। डबल डेरिवेटिव कहाँ से होगा, यहाँ से होगा। तो ये आपके पास माइनस टू ए एक्स का डेरिवेटिव वन हो जाएगा, एल स्क्वायर प्लस ये हो जाएगा B multiply four multiply three multiply x square upon L की पावर फोर। तो ये वैल्यू क्या आ जाएगी, minus two A over L square plus twelve B x square over L की पावर फोर। अब एक्स की वैल्यू जीरो रखोगे तो क्या होगा आपके पास, डबल डेरिवेटिव की वैल्यू क्या आएगी, नेगेटिव आएगी, two A upon L square when x की वैल्यू क्या है, जीरो रखी है अपन ने, तो यह क्या हो जाएगी, greater than less than zero. ठीक है, ये क्या हो जाएगी, लेस देन जीरो हो जाएगी। ठीक है, तो स्टेबल इक्विलिब्रियम के लिए डबल डेरिवेटिव की वैल्यू क्या होनी चाहिए, ग्रेटर देन जीरो होनी चाहिए, ग्रेटर देन जीरो होनी चाहिए। डबल डेरिवेटिव की वैल्यू क्या होनी चाहिए, ग्रेटर देन जीरो होनी चाहिए। तो देखिएगा डबल डेरिवेटिव की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो होनी चाहिए। तो अब ये वैल्यू डाल के देखते हैं। ठीक है, ये वैल्यू डाल के देखते हैं, ये वाली plus minus root A L square upon two B, ये वैल्यू डाल के देखते हैं और फिर इसको सॉर्ट आउट करने की, प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करने की बिल्कुल कोशिश करते हैं।
नोट कर लिया तो आगे चलें अपन, ठीक है। अब डबल डेरिवेटिव अपना किया हुआ है, ठीक है। अब ऊपर वाला मिटो देते हैं फंक्शन, ठीक है, ये ऊपर वाला मिटो देते हैं, अपने पा-, पास फंक्शन ही अवेलेबल रखते हैं केवल, क्योंकि इसकी नीड पड़ेगी आगे, ठीक है। इतना मिटो दिया अपन ने। अब डबल डेरिवेटिव की वैल्यू ये है, ये वाली, ठीक है, ये वाली क्या है आपके पास, डबल डेरिवेटिव की वैल्यू है, ठीक है। अब इसको मैं दोबारा लिख रहा हूँ तो ये आपके पास क्या हो जाएगा, डेल्टा स्क्वायर वी और delta x square equal to कितनी वैल्यू आएगी, minus two A over L square plus twelve B X square over L की पावर फोर, ठीक है। अब एक्स स्क्वायर की वैल्यू ये रखोगे तो क्या वैल्यू बनेगी, delta V over delta x square minus two A over L square plus twelve B over L की पावर फोर। ये क्या स्क्वायर की वैल्यू है तो क्या होगा, A L square over two B, ठीक है। बी से बी कैंसिल, एल स्क्वायर से एल स्क्वायर कैंसिल, तो delta square we over delta x square equal to कितना आ जाएगा, minus two A over L square plus six, six over L square, six over L square, ये एल स्क्वायर बच जाएगा, ऊपर ए बच जाएगा, सिक्स हो गया, ऊपर ए बच गया, एल स्क्वायर हो गया, ठीक है, ये बचेगा। अब ये क्या आएगा आपके पास, सिक्स में से टू ए गया तो फोर ए एल स्क्वायर, ये पॉजिटिव आ गया तो ये आपके पास क्या हो गया, स्टेबल इक्विलिब्रियम बनाएगा आपके पास। क्या बनाएगा, स्टेबल इक्विलिब्रियम बनाएगा। स्टेबल इक्विलिब्रियम की कंडीशन शो करेगा, स्टेबल इक्विलिब्रियम की कंडीशन आपके पास यहाँ पर ये शो करेगा, ठीक है। ये स्टेबल इक्विलिब्रियम की कंडीशन को रिप्रेजेंट करेगा, स्टेबल इक्विलिब्रियम की कंडीशन को प्रदर्शित करेगा, ठीक है। अब ये स्टेबल इक्विलिब्रियम की पोजीशन को रिप्रेजेंट कर रहा है तो ये डबल डेरिवेटिव की वैल्यू है जो आपके पास ये पोजीशन है, ये क्या आपके पास स्टेबल इक्विलिब्रियम की पोजीशन है, position of, position of stable equilibrium, position of stable equilibrium, ये आपके पास क्या है, स्टेबल इक्विलिब्रियम की पोजीशन है। तो स्टेबल इक्विलिब्रियम की ये पोजीशन हो गई, और जिसके रिस्पेक्ट में डबल डेरिवेटिव, पोटेंशियल का डबल डेरिवेटिव की वैल्यू आई है four A over L square, ठीक है। तो ये आपके पास कि-, किसके बराबर हो जाएगी, ये आपके पास हो जाएगी के के बराबर हो जाएगी, फोर्स कांस्टेंट के के बराबर हो जाएगी, ठीक है। इतना नोट कीजिएगा, ठीक है। अब आगे चलते हैं, देखिएगा अपने पास के की वैल्यू क्या आ गई, के की वैल्यू ये आ गई, तो मैं के की वैल्यू लिख रहा हूँ ऊपर, तो के की वैल्यू आ गई फोर ए ओवर एल स्क्वायर, ठीक है। अब मैं सब मिटा देता हूँ, अपन को फ्रिक्वेंसी चाहिए। अब फ्रिक्वेंसी की वैल्यू चाहिए, ठीक है बच्चों, अपने पास अब फ्रिक्वेंसी की वैल्यू चाहिए, के की वैल्यू आ गई तो टाइम पीरियड की वैल्यू क्या होती है, two pi root M upon K, ठीक है। स्मॉल मास एम है तो के की वैल्यू रखोगे तो कितना हो जाएगा, टू पाई रूट एम, ये आपके पास फोर ए ऊपर एल स्क्वायर, ठीक है। तो ये आपके पास एल बाहर जाएगा तो टू पाई एल, ये एम ओवर ए और ये फोर बाहर जाएगा तो टू, तो क्या बनेगा आपके पास, टाइम पीरियड बनेगा आपके पास pi L root M upon A. Frequency just उल्टा होता है, वन अपॉन एफ होता है, ठीक है बच्चों। फ्रिक्वेंसी क्या होता है, जस्ट उल्टा, T equal to one upon F, ठीक है। टाइम के, टाइम का और फ्रिक्वेंसी का क्या रिलेशन होता है, टाइम बराबर one upon frequency, time equal to one upon frequency होता है, ठीक है। तो यहाँ से निकालें अपन तो यह कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपके पास one upon pi L root A upon M, ये आपके पास फ्रिक्वेंसी आ गई, frequency of stable equilibrium, frequency of stable equilibrium, note कर लीजिएगा, ठीक है, नोट कीजिए। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं अपन। पोटेंशियल देता हूँ, ऐसा ही क्वेश्चन है करना है अपन को, तो देखिएगा इतना नोट कीजिए, फिर पोटेंशियल देता हूँ, फिर ऐसा ही अपने पास क्वेश्चन रहेगा।
ठीक है, देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है V x equal to minus minus a minus lambda minus lambda x square by two plus omega x की पावर फोर और थ्री। ये पोटेंशियल है आपके पास, इसका सॉल्यूशन कीजिएगा। ठीक है, अब इसका सॉल्यूशन कीजिएगा। ऐसा ही सब कुछ ऐसा ही करना है अपन को, ये फॉर्मेट का यूज़ लेना है, डबल डेरिवेटिव करना है। वैसे अपने पास स्टेबल इक्विलिब्रियम में इसमें टाइम पीरियड फाइंड आउट करना है, टाइम पीरियड फाइंड आउट करना है। ठीक है, इसमें आपके पास टाइम पीरियड आपको फाइंड आउट करना है, तो टाइम पीरियड निकाल दीजिएगा, इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हो जाएगा। इसको नोट कीजिए, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास V x equal to V naught cos hyperbolic x upon L. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास V x equal to V naught by two one minus e की power minus alpha x square. ठीक है, इन दोनों क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा पहले। ठीक है, सबसे पहले हाइपरबोलिक वाले क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। ठीक है, हाइपरबोलिक वाले क्वेश्चन को सॉल्व करें आ, तो देखिएगा इसमें टाइम पीरियड ही निकालना है, इसमें भी टाइम निकालना है, इसमें भी टाइम निकालना है। ठीक है, तो देखिएगा कैसे सॉल्व करते हैं हाइपरबोलिक को। V naught cos hyperbolic x upon L.
ठीक है, तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करते हैं, तो यहाँ पर अपने बोर्ड पर देखिएगा किस तरीके से इस प्रॉब्लम को अपन सॉर्ट आउट करते हैं, किस तरीके से इस प्रॉब्लम को अपन करते हैं। ठीक है, तो ये आपके पास क्या हो जाएगा, V x equal to V naught cos hyperbolic x upon L. ठीक है, तो we x अपने को क्या दे रखा है, we note, और हाइपरबोलिक को लिखें तो ई की power x upon L plus e की power minus x upon L. ठीक है, हाइपरबोलिक को क्या लिखेंगे, हाइपरबोलिक को अपन लिखेंगे ऐसे, ठीक है, अपॉन टू। ठीक है, बायनोमिनल एक्सपेंशन से इसको सॉल्व कीजिएगा, V x equal to V naught by two, ये हो जाएगा one plus
जी आपको मैं आपको पहचाना
x upon L one by two
नहीं, मैं उनका छोटा भाई नटवर बोल रहा हूँ।
x upon L का square
हाँ जी, मैं उनका नंबर दे देता हूँ आपको।
plus
चौरानवे
one minus x upon L,
चौदह पाँच सौ तैंतीस।
और यहाँ पर माइनस का साइन है तो केवल यहाँ पर माइनस का साइन आएगा, अल्टरनेट आएगा इसमें, इसमें पहले माइनस का साइन आएगा फिर प्लस का फिर माइनस का, ठीक है, ऐसे चलेगा, Plus one by two x upon L का स्क्वायर सो ऑन।
चौरानवे चौदह पाँच सौ।
ठीक है, ये बनेगा। अब तो देखिए हायर, ये आपके पास क्या आ जाएगी, हायर टर्म, यहाँ पर क्या आ जाएगी आपके पास हायर टर्म। ठीक है, इसको अपन नेगलेक्ट करके चलेंगे, इसको क्या करेंगे अपन, हायर टर्म को नेगलेक्ट करके चलते हैं यहाँ पर। ठीक है, अब देखिएगा we x थोड़ा सा और सॉल्व कर देते हैं, तो we note by two, ये वन, ये वन कितना हो गया टू, ये टर्म आपके पास क्या हो गई कैंसिल, ये वाली टर्म और ये वाली टर्म क्या हो गई कैंसिल हो गई आपके पास, और ये टर्म और ये टर्म बची one by two, one by two क्या हो गया वन हो गया, प्लस एक्स अपॉन एल का स्क्वायर। ठीक है, ये बचा प्लस सो ऑन, आगे वाले टर्म को नेगलेक्ट कर देंगे अपन। फिर आगे देखो सोल्व करें अपन तो इसको टू को अंदर ले आए तो ये कितना हो जाएगा V naught, V naught plus V naught by two x upon L का स्क्वायर, ये बन जाएगा आपके पास। ठीक है, ये टर्म बन जाएगी, इतना लिखिए फिर अपन आगे सॉल्व करते हैं इसको।
ठीक है। अब देखो, अब थोड़ा सा इसको यहाँ से सॉल्व करें अपन, तो ये आपके पास V naught one by two, ये एक्स स्क्वायर हो जाएगा और यहाँ पर ब्रैकेट हो जाएगा। एक्स स्क्वायर को मैंने बाहर निकाल दिया, एल स्क्वायर नीचे है ही, वी नोट को मैंने ऐसा कर दिया, मतलब वी नोट को मैं अंदर ले आया, एल स्क्वायर को बाहर निकाल दिया, वन अपॉन एल स्क्वायर को बाहर निकाल दिया। तो ये कितना क्या बन गया, एनर्जी की टर्म बन गई हाफ के एक्स स्क्वायर। इसको कंपेयर करवाऊँ मैं किससे, हाफ के एक्स स्क्वायर से कंपेयर करवाऊँ तो के की वैल्यू मुझे पता करनी थी, तो के की वैल्यू आपके पास क्या आएगी, के की वैल्यू आएगी V naught over L square. V naught over L square अपने पास क्या आएगी, के की वैल्यू आएगी। अब अपन कम टाइम निकालना है तो टू बराबर टी बराबर two pi root M upon K, ये टर्म यूज ले लेंगे। टी बराबर T equal to two pi root M upon K, ये टर्म अपन यहाँ पर यूज ले लेंगे। ठीक है, नोट कर लीजिएगा इसको। अब के की वैल्यू यहाँ डाल दो, सॉल्व हो जाएगा क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, इसको खुद करने की ट्राई कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन मैं लिख देता हूँ फिर से, जिसमें इसमें आप फ्रिक्वेंसी भी निकालने की कोशिश कीजिएगा, फ्रिक्वेंसी भी निकालने की कोशिश कीजिएगा। इसमें फ्रिक्वेंसी क्या होगी वो निकालने की कोशिश कीजिएगा। ठीक है, नोट कर लीजिए आराम से। ठीक है, नोट कर लिया हो तो आगे चलें अपन।
ठीक है, वो क्वेश्चन लिख देता हूँ मैं। क्वेश्चन है आपके पास v बराबर v naught by two one minus e की पावर माइनस अल्फा स्क्वायर। ठीक है, ये क्वेश्चन है, ये कीजिएगा। ठीक है, इस, इसके बाद में अपन आगे बात करेंगे एनर्जी टर्म कैसे निकालेंगे, इसमें टाइम फ्रिक्वेंसी निकाल लिए, एनर्जी टर्म कैसे निकालेंगे, टॉर्क कैसे निकालेंगे, जहाँ से कंपटीशन एग्जाम में कैप्चर होते हैं क्वेश्चंस। ठीक है, तो ये कर लीजिएगा, फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। तो ज़रूर ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए वीडियो को, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश कीजिएगा। Thank you.